I know यार, आज लेट हो गई वीडियो क्योंकि तबीयत काफ़ी ख़राब चल रही है और इसीलिए आप देख रहे हो आउटफिट भी थोड़ा चेंज है। तो क्या हो गया, अटायर चेंज नहीं होता कभी कभी पेपर व्यूज़ के टाइम पे। तो yes, my champions of the world, मैं हूं 3dxchetan, the best wrestling creator on this subcontinent with the best wrestling audience। और आज की smackdown में हमें जो सनीमा दिखाया है, मतलब मैं ये कहूँगा कि उस पाँच मिनट के सेगमेंट ने पूरी smackdown को बना दिया और पूरी smackdown उतनी कुछ खास भयानक थी भी नहीं। और मैं उस सेगमेंट की तरफ भी बढ़ूंगा, लेकिन सबसे पहले can we just talk about starting का जो इन्होंने वुमेन्स के वॉर गेम्स के लिए प्रोमो कट करवाया था between Rhea Ripley, Bianca Belair, Iyo Sky, Naomi and Bayley, जो कि आए और ऐसा लग रहा था कि पता नहीं कोई फैशन फिएस्ता चल रहा है, ऐसे अच्छे अच्छे कपड़े पहन के आ गए थे, लग ही नहीं रहा था ये वॉर गेम्स के लिए लड़ने के लिए जा रहा है, ऐसा लग रहा है ये कहीं कांस फेस्टिवल में जा रहे हैं अपना फैशन दिखाने के लिए। बट ठीक है, नेओमी ने तो पता नहीं नीचे क्या ही पहन रखा था, ऐसा लग रहा था कि भाई जिसकी किक्स पड़ने वाली है वो नेक्स्ट लेवल ही होगी। और, और रिया रिप्ली का तो मास्क फिर वो ठीक है भाई, रे मिस्टीरियो नहीं बन सके तो तुमने ऐसे ही मास्क निकाल लिया। बट एनीवेज, नेओमी की सॉरी लिव मॉर्गन की भी टीम आती है उधर से। By the way Raquel Rodriguez को देख के अच्छा लग रहा है कि अब वो आते ही सिर्फ ऐसे <laughs> मैं मुड़ गई ये नहीं करती है। अब एक्चुअली में वो पता नहीं वो डीजल और शॉन माइकल्स वाला जो कंपैरिजन किया था वो बहुत अच्छे से किया था और मुझे लगता है वही उसको बखूबी निभा भी रही है। नाया जैक्स ने काफी अच्छी बेइज्जती भी करी भाई ना भाई बेली यार माइक पे बहुत बेकार हो यार आप, क्या हो गया है आपको? मतलब मेरे को तो लगा था एस बेबी जैसे आप हील बने थे तो आपका जो माइक था वो माइक वर्क जो था वो बहुत बढ़िया हो गया था, बट सडनली अब दोबारा से 2016 वाले टाइम पे चले गए। Like I I don't know इसकी क्या जरूरत थी कि नाया जैक्स का आपको पीट के चली जा रही है। बट रिया रिप्ली ने पूरा मोर्चा संभाला और माइक पे डिस्ट्रॉय कर दिया लिव मॉर्गन की टीम को और वहां से चली गई। ओवरऑल मैं कहूंगा कि बिल्ड देखो यही है, like not that strong build इतना तो मैं कहूंगा, बट क्योंकि इनके बीच सोलो फ्यूड्स रही है ना आपस में एक दूसरे के साथ क्रिस क्रॉस कनेक्शंस अगर आप करोगे उसकी वजह से इस मैच के अंदर मजा आएगा। दूसरा टैलेंट पूल जो इतना बढ़िया है उसकी वजह से मजा आएगा। अदरवाइज जो स्टोरी हमें bloodline वाले वॉर गेम्स से मिल रही है वो इसके अंदर उतनी है नहीं, जो कि आपने क्लियरली ऑडियंस के रिएक्शन से भी पता लगा लिया होगा। Like they were not as interested जो कि हमें लग रहा था कि इस वॉर गेम्स के लिए लोग हो सकते थे। But I get it, it is definitely not bad at all, even average से भी वो ऊपर ही है ये वाला बिल्ड और मैच भी जो होगा। अंड्रादे एंड शिंस्के नाकामुरा, भाई शिंस्के नाकामुरा की एंट्रेंस कमाल की लगी। जो भी बोलो, ये जो कैरेक्टर शिफ्ट हुआ ना लास्ट टाइम जब हुआ था उससे अच्छा है। मेरे को लगता है कि one of the best character shift हो सकता है ये, और ये वाला वर्क करेगा, ये वर्क करेगा भाई। इस बार तुम गए भी तो एलए नाइट के अगेंस्ट पे हो यार, यहाँ पे चैंपियनशिप लेना बहुत आसान रह जाएगा। बट पहले तो अंड्राडे को पीटना था कि भैया अबे इससे क्या लड़ना पड़ रहा है, ये खुद चैंपियनशिप नहीं जीत पाया एलए नाइट से, और अंड्राडे को हराया भी। बट उसके बाद में जो होता है वो बड़ा फनी लगा, एलए नाइट आता भागता भागता उसके मुंह पे थूक दिया यार। मैंने कहा नहीं क्यों एलए नाइट वो बंदा है जो अपने माइक से थूकता है, लेकिन शिंस्के नाकामुरा ने तो उसके मुंह पे लिटरली थूक दिया। अब यार ऐसी क्या जरूरत पड़ी थी, पूरा ब्लैक मिस्ट जापानीज कल्चर को दिखाते हुए, और एलए नाइट का ऐसा मुंह हो गया जैसा लग रहा था कि वो जब नया नया रोड बनता है और फिर उसके ऊपर वो बिछाते हैं ना, चारकोल बोलते हैं, उसके अंदर ही अपना मुंह दे दिया होगा एलए नाइट ने। बहुत देर तक तो वो पूछा ही नहीं, जब वो बैक स्टेज में उसको सेगमेंट ले रहे तो बैक स्टेज में और ज्यादा फैल गया। मैंने कहा यार मारा तो इतने से स्पॉट पे था, यहाँ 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 किसने काला कर दिया भाई। अब वही है, एलए नाइट घर पे भी जाए तो कैसे जाए, सीधा सर्वाइवर सीरीज में जाएगा, क्योंकि घर पे जाएगा तो बच्चे बोलेंगे अरे कहाँ काला मुंह करवा के आए हो। ए मेरे को नहीं पता बच्चे बच्चे हैं नहीं, मुझे नहीं पता शादी वादी हुई है नहीं, बट आप समझ गए ना, just because of that joke मेरे को ये बोलना पड़ा। <laughs> उसके अलावा कोडी रोड्स और कार्मेलो हेज का मैच देखने को मिला। आप लेवल देख लीजिए अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप का क्या है, कार्ड के बीच में फंसाया इस मैच के अंदर, जैसे सैंडविच में इज्जत होती है ना, बीच में वो जो टमाटर होता है जिसको निकाल के कोई कोई फेंक भी देता है, वो वाली इज्जत थी इस मैच को कार्मेलो और कोडी रोड्स के बीच, जो कि ऑलरेडी एक बार पहले भी देखने को मिल चुका है। रिजल्ट बिल्कुल इस बार भी वैसे ही था। कोडी रोड्स ने टाइटल तो जीती, क्या है यार, ये वही बात है कि हम तुम्हें सर्वाइवर सीरीज में नहीं ला पाए तो इसीलिए तुम smackdown में ही लड़ लो आके। अच्छा अपोनेंट मेरे को कोई तगड़ा मिलेगा नहीं, कार्मेलो से काम चला लो, ठीक है मैं चला लूंगा क्योंकि मैं तो कोडी हूँ, मैं तो अच्छा गाय कोडी हूँ। <laughs> ये, ये तो क्या ही है। अब, अब इमेजिन ही कर लो ना थोड़ा सा, ये अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप roman reigns के पास है, ठीक है, मैं इमेजिन करने को कह रहा हूँ कि ये अनडिस्प्यूटेड चैंपियन roman reigns के पास है, सर्वाइवर सीरीज अगले ही दिन है, smackdown में roman reigns आता है, बीच में घुसता है शो के और वो मैच करता है against let's just say Tony D'Angelo Dinero, ये पूरा नाम है भी नहीं उसका, बट कैसा लगेगा है ना, गुस्सा आएगा ना। कोडी रोड्स के केस में किसी को गुस्सा नहीं आया क्योंकि सबको पता है कि यही तो बनता है इसका, इसका यही स्पॉट पे आना बनता है। यार बहुत बुरा लगा मेरे को, मैं कह रहा हूँ ये दूसरों को बढ़ाने के चक्कर में खुद अपनी वैल्यू ना गिरा ले कोडी रोड्स। उसके अलावा वुमेन्स के मैच भी देखने को मिला था, जिसमें जो भी जीतेगा वो वुमेन्स की यूनाइटेड स्टेट्स टाइटल के लिए आगे बढ़ जाएगा। और आपको पता है कौन जीता, हमारी मिचिन जीत गई, जिसके लिए रिएक्शन कुछ नहीं आया। मैंने कहा उससे अच्छा था पाइपर नाइवन को ही जिता देते, अच्छा लगता Piper Niven versus Chelsea Green finals में देखते। But Jacob Fatu and Jey Uso का बैक स्टेज से सेगमेंट, और निक ऑल्डिस ने पहले ही बैन कर दिया सबको कि भैया एडवांटेज गेम है तो पहले से एडवांटेज लेके क्यों जाना। And this match was amazing, main event worthy match definitely था। jey uso को भी प्रूव करना था कि वो सिंगल सुपरस्टार है, मेन इवेंट सुपरस्टार है, बट भाई जेकब फाटू तो उसका भी पप्पा निकला। जेकब फाटू ने बता दिया कि भाई तुम तो टैग टीम से टूट के अब जाके सिंगल स्टार बने, मैं पैदा ही इस चीज के लिए हुआ था। जेकब फाटू ने मैच जीत के अपनी टीम को एडवांटेज तो दिलाया ही दिलाया, साथ में ये भी दिखाया, दिखाया कि भाई फ्यूचर के लिए मैं कितना बड़ा एक्विजिशन साबित हो सकता हूँ उस ब्रांड के लिए जिस ब्रांड पे मैं जाने वाला हूँ, और साथ ही साथ उस टीम के लिए जिसके लिए मैं वॉर गेम्स में लड़ने वाला हूँ। तो ये तो था चलो एडवांटेज मैच, बट सबसे ज्यादा एडवांटेज लोगों को तब लगा जब उन्होंने ये पांच मिनट का सेगमेंट देखा between Cody Rhodes and Roman Reigns. पागल हो गया मैं, कोडी रोड्स नहीं है CM Punk है यार। कोडी रोड्स क्यों आ रहा है दिमाग में बार, वो बास्केटबॉल वो सॉरी एनएफएल वाला जो सेगमेंट हुआ था ना सिनेमैटिक वाला, लोग पागल हो गए थे देख के।
बिल्कुल वही वाली एग्जैक्ट चीज इन्होंने यहाँ पे ट्राई करने की करी। उस, उस टाइम पे भी कोडी रोड्स और roman reigns टैग टीम में आने वाले थे, उसके पहले ये किया था। इस बार भी CM punk और roman reigns टैग टीम में आने वाले, उसके पहले ये किया हुआ है। आज क्लियर था, लाइक पहले तो roman reigns को वेट करना ही पसंद नहीं था, तो जैसे ही वो उठने को लगा CM punk आ गया। CM punk ने बोला, भाई roman reigns ने क्लियर कर दिया, देख भाई मेरे को पसंद नहीं है भाई तेरी, क्या रो-, roman reigns ने क्या बोला था, मेरे को तेरी हरकतें पसंद नहीं है, क्या पसंद नहीं, कुछ तो ऐसा बोला। CM punk ने बोला मुझे तू पसंद नहीं है, बट इन चीज़ों से फर्क नहीं पड़ता, मैं तो यहाँ अपने फ्रेंड के लिए आया हूँ, मेरे फ्रेंड के लिए बद-, जो उसको अटैक किया था उसका बदला लेने आया हूँ। CM Punk is clear, लेकिन roman reigns के दिमाग में वो दिख रहा था कि यार ही is jealous somewhere, कि यार वो किसी को भी चाह सकते थे लेकिन वो CM punk को नहीं चाहते थे उसकी मदद करे। बट फिर भी एक चीज़ पे अग्री कर गए वो, वो लोग कि यार एक रात की बात है बस, उसके बाद फिर हम लड़ेंगे आपस में या जो भी होगा हम कन्वर्सेशन कर लेंगे, लेकिन अभी के लिए हम दोनों का गोल सेम है, वो है टीम सोलो की bloodline को गिराना। लेकिन मेन तो तब आया जब उन्होंने ये बोला CM punk ने कि एक फेवर चाहिए मुझे, मतलब चाहिए क्या, एक फेवर रहेगा। तो roman reigns ने बोला मैं क्यों दूं बे, तो CM punk ने बोला भाई तुझसे चाहिए भी नहीं, मेरा फ्रेंड मुझे देगा। अब वो फेवर क्या है ये roman reigns भी जानना चाहता है, उसने पूछने की भी कोशिश करी लेकिन paul heyman ने कहा बाद में बताऊंगा। हम भी जानना चाह रहे क्या वो ये फेवर है कि वो roman reigns को छोड़ के अब CM punk के साथ आएगा, या वो ये फेवर है कि जब भी roman reigns चैंपियन बने, समझ रहे हो, अभी खुलासा नहीं होगा, ये bloodline की स्टोरी है, ये आपको वेट करवाएगी। एक दिन जब roman reigns कोडी को हराएगा, जो कि हराना भी चाहिए, बनता भी है, अगर ऐसे कार्मेलो पार्मेलो से तुम लड़ने आ रहे हो कार के बीच में, तुम्हें हारना बनता है। जब भी तुम हराओगे कोडी को, चैंपियनशिप जीतोगे, तब paul Heyman surprisingly CM Punk को लाएगा और बोलेगा इससे लड़ो। क्यों? क्योंकि एक दिन मैंने वादा किया था एक साल पहले, तो वो क्लिप आज प्ले होगी। तो मेरे को ऐसा लगता है कि वो फेवर इसी की बात कर रहे हैं कि roman reigns के साथ वो लड़ेंगे जब भी चैंपियनशिप मैच आएगा। बट डेफिनेटली मैं आपसे जानना चाहता हूँ अकॉर्डिंग टू आपका क्या था। मेरे को तो सेगमेंट बहुत कमाल का लगा। जब भी wwe को काम दिया जाता है कि कुछ भी सिनेमैटिक करना है, वो भाई छक्का मार देते हैं। वो कहते हैं अब चाहे फुल टॉस मारो चाहे बाउंसर मारो, हमें तो छक्का मारना है, और वो उन्होंने इस बार भी मार दिया, स्पेशली roman reigns की वजह से। भाई उस बंदे की एक्टिंग भी तो बढ़िया है यार। खैर पूरी smackdown को मेरे को रेट करना होगा, मैं इसको हाँ I don't know 4 star देना चाहूंगा, probably because of Survivor Series के बिल्ड की वजह से ज़्यादा। Otherwise I don't think so कि इसमें एज सच बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें थी भी इसमें। कमेंट्स में लिखना अपने थॉट्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक और शेयर और चैनल सब्सक्राइब करो।